हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में JPUniversity विश्वविद्यालय के लिए हिंदी ऑनर्स के पेपर से महत्वपूर्ण लेखक, कविता और काव्य रचना के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को लेकर आया हूं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके एग्जाम में हिंदी ऑनर्स के पेपर है या आपके सब्सिडरी सब्जेक्ट में भी हिंदी ऑनर्स है, तो आपको पहला जो पांच प्रश्न पूछे जाते हैं इन्हीं तीनों से पूछे जाते हैं। महत्वपूर्ण लेखक के नाम, कविता और उनकी काव्य रचना से जो है पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा कि प्रीवियस ईयर में जो है यह पांच प्रश्न पूछे गए थे। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं क्वेश्चन में कि हिंदी ऑनर्स के पेपर हो या हिंदी सब्सिडरी सब्जेक्ट का पेपर हो, उसमें आपका जो पहला पांच प्रश्न होता है उसमें लेखक, कविता और काव्य रचना से पूछा जाता है और यह पाँच नंबर आपको फिक्स कर लेना है। और यह जो ए, मैं क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ, जो आपको मैं अभी लेखक और काव्य रचना के बारे में बताऊँगा, यह 2021 के एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपका एग्जाम जो है अगले महीना होने वाला है। तो अभी से आप तैयारी कर लें ताकि आपको एग्जाम में किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। तो अभी हम एक एक कर कर सारे लेखक, कविता और काव्य रचना के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, विद्यापति किस काव्य धारा के कवि थे? तो विद्यापति जो है वह आदिकालीन काव्य धारा के कवि थे। तो इसका आप आंसर नोट कर लेंगे, आदिकालीन काव्य धारा। सेकंड क्वेश्चन है, वापसी पुस्तक के लेखक कौन है? तो वापसी पुस्तक के लेखक जो है वह उषा प्रियवंदा है। तो इसका जो है आप आंसर नोट कर लेंगे, उषा प्रियवंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरोज स्मृति के रचनाकार कौन है? तो सरोज स्मृति के जो रचनाकार है वह है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है। नेक्स्ट है, कबीर किस काल के कवि थे? तो कबीर जो थे वह भक्ति काल के कवि थे। यह सब जो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके बीए के एग्जाम के लिए। जो भी हिंदी ऑनर्स लिए हैं या सब्सिडी में हिंदी ऑनर्स लिए हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपका यहाँ से पाँच नंबर फिक्स हो जाएगा। तो आप सारे वीडियो को देखेंगे, अंत तक देखेंगे। नेक्स्ट जो पाँच नंबर क्वेश्चन है वह है, जॉर्ज पंचम की नाक कहानी के रचयिता कौन है? आपने बचपन में पढ़ा होगा, जॉर्ज पंचम की नाक कहानी के जो रचयिता है वह है कमलेश्वर। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन मतलब कमलेश्वर होगा। छः नंबर है, पुष्प की अभिलाषा कविता के रचनाकार कौन है? तो पुष्प की अभिलाषा जो कविता है उसकी रचनाकार जो है माखनलाल चतुर्वेदी है। तो इसको याद कर लेंगे। सेवन नंबर है, तोड़ती पत्थर किसकी रचना है? तो तोड़ती पत्थर जो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की जो है रचना है। नाइन नंबर को एट नंबर क्वेश्चन है, हिंदी कथा सम्राट किसको कहा जाता है? तो हिंदी के जो कथा सम्राट होते हैं वह प्रेमचंद्र को कहा जाता है। नेक्स्ट है, रामचरितमानस में कुल कितने सोपान है? तो रामचरितमानस में जो है कुल सोपान जो है सात है। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रामचरितमानस में जो कितने सोपान है, तो सात जो है सोपान है। आगे देखते हैं, तो आगे जो क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि कौन थे? हिंदी जगत में जो है प्रथम राष्ट्रकवि कौन थे? तो वह थे मैथिली शरण गुप्त जी। नेक्स्ट है, महाप्राण किस कवि को कहा जाता है? तो महाप्राण जो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराली को, निराला जी को कहा जाता है। नेक्स्ट है बारह नंबर, विराम चिन्ह कहानी के लेखक कौन है? तो विराम चिन्ह कहानी के जो लेखक हैं वह है जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है, बिहारी लाल किस काल के कवि हैं? तो बिहारी लाल जो है रीति काल के कवि हैं। आप इन सारे क्वेश्चन को नोट कर लेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बता रहा हूँ, पाँच नंबर तो आएगा ही आएगा यहाँ से। चौदह नंबर है, माला फेरत जुग गया मीटा ना मन का फेर किस संत कबीर का कथन है? यह कथन जो है कबीर दास जी का है कि माला फेरत जुग गया मीटा न मीटा न मन का फेर किस संत कथन का कवि है, मतलब किस संत कवि का कथन है? तो यह जो है कबीर दास जी का है। ये पंद्रह नंबर है, खीरा सिरते काहिए मलियत नोन लगाए किस कवि का कथन है? तो यह जो है रहीम जी का कथन है। नेक्स्ट है, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे किस कवि का पद है? तो यह पद जो है सूरदास जी का है कि मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे। नेक्स्ट है सत्रह नंबर, मृतक भोज के कहानीकारक कौन है? तो मृतक भोज के जो कहानीकारक है वह है प्रेमचंद्र। नेक्स्ट है, हमारा प्यारा भारतवर्ष किसकी रचना है? यह क्लास ट्वेल्व का भी क्वेश्चन है कि हमारा प्यारा भारतवर्ष किसकी रचना है? तो यह जो है जयशंकर प्रसाद की रचना है। आपने क्लास ट्वेल्व में पढ़ा होगा हमारा प्यारा भारतवर्ष। नेक्स्ट है, समय कहानी के लेखक कौन है? तो समय कहानी के जो लेखक हैं वह यशपाल है। नेक्स्ट है, क्लेम कहानी के लेखक कौन है? तो क्लेम कहानी के जो लेखक हैं वह है मोहन राकेश। मोहन राकेश जो है क्लेम कहानी के लेखक हैं। आगे देखते हैं, तो आगे जो है नागा अर्जुन का पूरा नाम क्या था? तो नागा अर्जुन का पूरा नाम जो था वह फणीश्वर नाथ रेणु था। नेक्स्ट है, जागो फिर एक बार किसकी रचना है? जागो फिर एक बार जो है वह सूर्यकांत त्रिपाठी जी की रचना है। नेक्स्ट है, तुलसीदास किस काल के कवि हैं? तो तुलसीदास जी जो हैं वह भक्ति काल के कवि हैं। नेक्स्ट है, यशोधरा के रचनाकार कौन है? तो यशोधरा के रचनाकार जो है वह मैथिली शरण गुप्त जी हैं। नेक्स्ट है, सूरदास किस काल के कवि थे? तो सूरदास जी जो थे वह भक्तिकालीन मतलब भक्ति काल के कवि थे। नेक्स्ट है, सूरसागर के रचनाकार कौन है? तो सूरसागर के रचनाकार जो है वह सूरदास जी हैं। नेक्स्ट है, बीजक किसकी रचना है? तो बीजक जो है यह कबीर की रचना है। नेक्स्ट है, भारत भारतीय का कवि कौन है? तो भारत भारतीय का जो कवि है वह मैथिली शरण गुप्त हैं और यह हिंदी के प्रथम कवि थे, राष्ट्रीय कवि थे मैथिली शरण गुप्त। नेक्स्ट है, कथा सम्राट किसे कहा जाता है? तो कथा का सम्राट जो है प्रेमचंद्र को कहा जाता है। आगे देखते हैं, तो आगे जो है कुरुक्षेत्र का कवि कौन है? तो कुरुक्षेत्र का जो कवि है वह रामधारी सिंह दिनकर जी है। नेक्स्ट है, सूर किस काव्य धारा के कवि हैं? तो सूर जी जो थे वह कृष्ण भक्ति काव्य धारा के कवि थे, तो इसको याद कर लेंगे। अभी मैंने काफ़ी महत्वपूर्ण लेखक, उनका रच-, रचना, उनके काव्य रचना के ऊपर बात किया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.